नमस्कार दोस्तों सुआत करते आफ चैजी कूईज में तो दोस्तों आइजोएकि भीहार मदर शुपाई २ूभरती के लिए एक GKGS सेट लेके आए वहें जो BBI सेट है आपके एक्जाम्स के लिए तो आज की सेट को आपसे complete जरूर सॉल्व किजेगा बिल्कुल आपके पेपर की तरह ये पेपर आपको मिलेगा ध्यान डखेगा आप सभी अगर इस सेट में अच्छा स्कोर कर पाईएगा तो बेहितर तैयारी आपका माना जाएगा ध्यान डखेगा आप सभी तो complete आपसे जरूर सॉल्व किजेगा तो चलिए शुरू करते हैं जो चैनल पर पहली बारा हैं चलिको सस्काइब कर बाद गंड़ी को प्रीस कर लिजेगा आपसे बीस कर लिजेगा ताकि जब भी भी वीडियो अपलोड किया जाए उसका नौडवे सबसे पहले प्राप्तों से कि फिर वीडियो को लाइक करके आपसे भी सेर जरू कर दीजेगा आपसे भी से रिक्वेस्ट है तो चलिए शुरू करते हैं आए आएत की सेट का फ्वेस्ट कोशिन दिखे भारते सब इधान में सबर्दिक परभाव निमन में से किसका माना जाता है अगर इन सेट में किसी भी कोशिशन का आंसर पता होता अपना आंसर आपसे नीचे कमेंड बॉक्स में बता सकती है चले बताएंगे इस कोशिशन का राइट आंसर क्या होगा तो राइट आंसर आपसें में हो जाएंगे भारत सरकार अधिनियम मुने सो पाइटीस को माना जाता है द्यान रखेगा क्योंकि अभी जो सब इधान में लिया गया है लगबग 2 बटा 3 बाइट जो इफेंड वो भारत सरकार अधिनियम मुने सो पाइटीस से ही लिया गया द्यान रखेगा जैसे क्या लिया गया है शांगनात्मक सरकार के अस्थापना केंद्र में दुएच आसन के अस्थापना पलस में 12 सदन ये केंद्रिय विधान मंडन लिया गया है केंद्रिय वं प्रांतों में सक्तियों का विभाजन से सम्मंदित तत्व जो लिया गया है वो भारत सरकार अधिनियम से ही लिया गया उन्हें सो पाइटीस से कि लिए रहें आगला कुशन है कि भारते सभिधान द्वरा प्रारम में कितने मौलिक अधिकार परदान किये गये थे, फ्रेंड, प्रारम भी की बात किया जा रहा है, तो उससे में साथ मौलिक अधिकार था, ध्यान रखेगा आप सभी, कितने मौलिक अधिकार थे, साथ मौलिक अधिकार, अभी कितने है, छ तो वालिशुए सभिधान सं 1798 की द्वरा सम्पत्तिक अधिकार को हटा कर क्या क्या कानुनी अधिकार कर दिया है। अधारित नहीं है राइट आंसर ऑफिशन में डियो जेंगे मज़दूरों का संड़क्षन यह जो इफ्रेंड गांधी वादी दर्शन पर अधारित नहीं है जबकि पंचायतों का गठन ग्रामिन उद्धोग को बढ़ावा देना क्रीशी अभंपसु पालन का संगटन यह सम्मेकित नेधी से राज्यों की साहता अनुदान देती है तो यह जो देती है फ्रेंड बित आयोक की सिफारिश पर ध्यान रखेगा आप सभी ऑफिशन में यह राइट आंसर एंगे अगला कोश्चन देखिए भारत में अफ्षिस्ट सक्तियान नहीं दोती है तो राइट अब सभी उसे जरूर्ब कर लिएगा प्रक्टिस रीट से लिंक नीचे डिस्क्रिप्सन में दीना हुआ सारह प्ले लिश्ट में आइड कर दीन तो तेरह प्रैक्टिस ओड़्यों हो चुका है आप से जरूर कभर कर लिश्चे अगला है कि भारत सरकार का मुख्य कानुनि स सहलाकार किसे माना जाता है तो राइट आंसर उफशन मर सी हो जाएंगे भारत की महानिवादी को माना जाता है ध्यान रखीगा आप सभी अनुछेद चीयत्तर के तहद जो फिर्ण वराष्ट पती नुक्ती करता है भारत की महानिवादी को कानुनी मामलों में प्रामर्स देने के लिए करता है के लिए रहें आगला कोशन देख लिए जो फिर्ण वीडियो को लाइक करके आप सभी सीयर जरू कर दिजेगा आपका एक लाइक मो पुरूर किजेगा वीडियो को अगला कोशन देखे भारते से विधान के किस अनुच्छेत के अनुसार राज विधान परिशत बनाई या समाप्त की जा सकती है तो राइट आंसर ऑप्सन मसे जाएंगे अनुच्छेत एक सो उनत्तर के तहद राज विधान परिशत बनाई पिखने जा सकती है या समाप्त की जा सकती है अगला कोश्ण देखे ये भारते से विधान के किस भाग में केंदर सासित पर देर慌 के बारे में है कि राइट अंसरिशन विजन. भाग आर्ट में जो इफेंड वो केंद्रसासित परदेशों के बारे में बताया गया है अगला कोई सेने कोका कोला जैसे पदार्थों में किस अमले की उपस्थिति के कारण खटा स्वाद का अनुवाव होता है राइट आंसर आफिसर में योजएंगे फास्फोरिक अमले की उपस्तिति के कारण जो फिर्ड वो खटा स्वाद होता है ध्यान रखेगा आप सभी और फास्फोरिक अमले का सूत्र क्या होता है तो ध्यान रखेगा आप सभी हऑच से दिstag लेजे अलक्ट्रोन का एंट पार्टीकल होता है लेक्ट्रोन का एंटि पार्टिकल होता है पॉस्त्र नह दें ई अगला कोई से दिख़ें कि बार्मान में शबर्दिकnelle ताथ वो पाया जाने वाला तत्व कौन सा है बर्मान की बात किया जा रहा है तो A8 आंसरेंगे हाइट्रोजन पाय जाता है बर्मान में ध्यान रखेगा आप सभी हाइट्रोजन बर्मान में सबसे अधिक मातरा में पाय जाता है पर अगर वायू मंडल यह की बात करें कि वायू मंडल में सबसे नियत मात्रा का पाइतण उसके दाब के वयुत क्रमानुपाथी होता है यह नियम च्या कहलाता है चिले बताएंगे इस नियम को क्या कहते हैं सभी तो Right आंसे ऑपिसन में युजीन कि किसका नियम कहा जाता है वोयल का नियम कहा जाता है अगला है कि धुवा किस परकार के विलियन का उधारन है छले को इसमें तेरा के लिए आपसे राइट आंसर बताएंगे देखिए पूरा डेड़ सो कोईशन का आपको पेडियाप टेली ग्राम पे देदेंगे तो वहां से जाके आपसे भी डाउनलोड कर लिजेगा टेलीग्राम का नाम युवा सकती जी के कोईश दे लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है टेलीग्राम का आपसे जरूर जाके इसे डाउनलोड कर रिवाइज किजेगा तो धुवा किस परकार की विलियन का उधारन है तो गैस में ठोस का उधारन है आप्शन भी रैट आंसर ए इंगे अगला कोश्चन देख लिए जे ऑक्सी करन तथा अभकरन दोनों जैसा आचरन करने वाला पदार्थ निम्न में से कौन नहीं है राइट आंसर ओप्शन में रहें डिंगे ने अट्रिक अमले नहीं है ध्यान रख जाएंगे आप सभी ओक्सी करन तथा अभकरन दोन जैसा आचरन करने वाला पदार्थ नाइट्रिक अमने नहीं गया जबकि हाइट्रोजन सल्फाइड है हाइट्रोजन पेरोक्साइड है और सल्फर डायाउक्साइड है अगला कोशन देखे भारत के पर्थम गवर्नर्स जिनरल कौन थे तो राइट आंसोर उप्रसन मरें गयां एव जाएंगे लौड विल्यम nगहीं लौड विल्यम बेंटिग जो है यह भारत के पर्थम गवर्णर्ण जिनरल थे दिजान रखेगा अपसभे लोड के निंग कौन था तो यह भारत के आंतिम् करफिम गवर्णर्ण जिनर था लॉर्ड मॉन्ड वेटन और अंति वाइस राइथा ध्यान रखेगा आप सभी लॉर्ड मॉन्ड वेटन अगला कोईशन देखें भारत की पर्थम महिला IPS कौन थी फ्रेंड तो राइट आंसर ओफिसर नमर देखेंगे कीरन बेदी फ्रेंड कीरन बेदी जो है ये भारत की पर्थम महिला IPS थी अन्ना जार्ज कौन थी ये भारत की पर्थम महिला IAS थी ध्यान रखेगा आप सभी फातीमा भी भी कौन थी तो ये सुप्रीम कोट की पर्थम महिला तो राइट आंसर ओफिसर में एव जाएंगे चीन देगे चीन कागजी मुद्रा जारी करने वाला पर्थम दे से ध्यान रखेंगे आफ सभी अगला कोशन देखिए फॉल बैक सब दिन निम्न में से किस खेल से संबंदी थे अब 네 और यह संबंदी थे कुश्ती से तो फॉल बैक जो संबंदी थे वो किसे संबंदी थे कुश्ती से सं भाग लिए हैं इसके अलाबा पूल, चीत ये सभी कुष्टी से ही संबंदी थे हैं। अगला है कि भारत ने सरपर्थम किस हुआ से राष्टमंडल खेलों में भाग लिया था, फ्रेंड। तो राइट आंसर आफशन में से विजाएंगे 1934 में, भारत ने पहली बार राष्टमंडल खेलों में भाग लिया था, ध्यान रखेगा, पर्थम राष्टमंडल खेलों का आयोजन जो हुआ था, यह हुआ था, हेमिल्टन में जो कानाडा में पड़ता है, वहीं पर पहली ब पॉरिशन आपको हम कवर करवाने वाले हैं, भारत के किस राज का समूंदरी तट्रेखा सबसे अधिक लंबा है, राइट आंसर आफशन वसे जाएंगे गुजरात, गुजरात का जो एकी तट्रेखा सबसे लंबा है, ध्यान रखेगा आप सभी, और भारत का नो राज जो उडिशा और पस्चिम बंगाल है, तो ये नो राज लगा हुआ है, अगला कोशन देखे, निमलेकित में से कौन सा सुमिलित नहीं है, परबत दर्रा दिया हुआ है और राज दिया हुआ है, देखे, सिपकिला दर्रा हिमाचल परदेश में बिलकुल सही है, बोमडिला दर् जिला थे नाथुला दर्रा कहां पे सिक्की में हैं तो ध्यान रखेगा आप सभी नाथुला दर्रा जो है वह सिक्की में ना कि में गाले में याद रखेगा आप सभी जो जिला कहां पे जम्मु कस्मीर में हैं किलिए रहें तो याद रखेगा नाथुला सिक्की में अगला को सबर्दिक भूज छेतर में कौन सी मिट्टी पाई जाती है तो राइट आंसर ऑफिसन में जलोड मिट्टी पाई जाती है ध्यान रखेगा तो भारत में सबर्दिक भूज छेतर में कौन सी मिट्टी पाई जाती है जलोड मिट्टी पाई जाती है लगबग 42% भागों पर जल द्यान रखेगा और यह मिट्टी जोएगी किसके लिए उपयोगी है तो जैसे हो गया धान गेहूं गणना आलू तेलहन दलहन यह सभी उपजाओ के लिए उपयोगी माना जाता है इस मिट्टी को अगला कोशिशन देख लिए निमलिकित में से कौन से जल विद्दूत परयो जिना जम्मू कस्मिर में नहीं है यह कहां पे हिमाचल परदेश में हैं कहां पे हिमाचल परदेश में हैं ध्यान रखेगा आप सभी के लिए रहें जम्मू कस्मिर में कौन कौन सा है सलाल है उरी है दुलहस्ती है यह सभी जम्मू कस्मिर में हैं अगला कोशिशन निमलिकि न्मर डी हो जाएंगे राष्टिय जल मार्ग फॉर की लंबाई सबसे अधीक हैं कितनी यहें 2890 किलो मीटर हैं ध्यान रहां रखेगा आफ सभी कितना है 2890 किलो मीटर राष्टिय जल्मार्ग वन की लंबाई कितंप है चुर्ला सो बीस km वहीं पर टो की बात किया जये तो इसकी लंबाई जो इफिन 991 km कितने 991 km और वहीं 3 की बात किया जये 1425 km है तो सबसे अधिक लंबा कौन है राष्टिय जलमार्ग फोर है अगला है लाल बहादुर सास्त्री अंतराष्टी हवाई अड़ा कहा है तो राइट आंसर ओप्सन नमर भी हो जाएंगे वारा नसी में ध्यान रखेगा आप सभी तो लाल बहादुर सास्त्री अंतराष्टी हवाई अड़ा कहा है वारा लखनौ में कौन सा है तो लखनौ में चौधरी चरंज सिंग अंतराष्टी अवाई अध्डा है और कॉलकाता में नेताजी स्वास चंद्र बोस अंतराष्टी अवाई अध्डा है अगला कोई से देख लिए निमलेकित में से कौन उसने कटी बंदिये घास अस्थल नहीं है तो राइट आंसर ओफिशन में डियो जाएंगे पंपास जो एफन ये उसने कटी बंदिये नहीं है ध्यान रखेगा ये क्या है सीटो उसने कटी बंदिये घास अस्थल है और ये कहां पाए जाता है अर्जेंटीना में अर्जेंटीना चेतर में पाए जाता है पंपास सव प्राजिल च्छेत्र में है और लानोज यह वेनुजेला च्छेत्र में है, जो कि एक उशन निकट वन दिये घांस अस्थले हैं, अगला कोशिन है कि पर्थम, पिर्थिवी सिखर सम्मिलन का ऐवजन कहां किया गया था? तो पर्थम पिर्थवी सिकर सम्मिलन का आयोजन जो किया गया था रियोडी जिनरो में किया गया था ब्राजिल में ध्यान रखेगा आप सभी और ये कब किया गया था उनैस सो बेरानबे में किया गया था संयूक राज अमेरिका द्वारा किसे लिए किया गया था तो परियावरन तथा सतत विकास पर पहल करने के लिए किया गया था अगला कोविशन ये बंड़े कि राष्टे परियावरन अभियांत्रिक सोध संस था निम्न में से कहां अवस्थी थे तो यह आवस्तित है नागपूर में ध्यान रखेगा आप सभी तो राष्ट्य परियावरन अभियानत्रिक सोथ संस्था जो है नागपूर में इस्थी थे अगला है कि परियावरन सरक्षन के लिए Green Army कहां प्रारम किया गया था तो यह औस्ट्रिलिया में प्रारम किया गया था, ध्यान रखेगा आप सभी परियावरं सनक्षन के लिए ग्रीन आर्मी का जो प्रारम किया गया है, अगला कोईशन दिखेगे, समुन्दरी वातावरं में मुख प्रात्मिक उत्पादक होते हैं, तो राइट आंसर जेंगे फाइटो प्लेंड के टॉंस होते हैं ध्यान रखेगा आप सभी समुंदरी वातावरण में मुख प्रात्मिक उत्पादक अगला कोईसे ने मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल निम्न में से किसे संबंदी थे तो यह अजोन प्रत के च्षाई को रोकता है ध्यान रखेगा आप सभी और यह अजोन प्रत से संबंदी थे ध्यान रखेगा आप सभी जो अजोन प्रत को हानी पहुचा रहा है उसे क्या करता है हटाता है ये अगला पूशन देखे लिए निमलिकित में से कौन सी सवयता अपने नगर नियोजन के लिए परशिति फ्रेंड तो याद रगेonders gap आप सबी सिंदु गाटी की सवयता अपनी नगर नियोजन के लिए परशिति ध्यान रखेगा और सिंदु तो याद रखेगाए 8510 चंद्रुपत मुर्य हैं अंतिम दिनों में जयन धर्म की दिख्चा लिए ता किसे बाहन इससे रखा था और इसे मश्रीर्टैंग था अगला कोश्चन निम्लिकित में से कौन सा कला Greek body कला के नाम से भी जाना जाता है तो गंधार कला को जाना जाता है option में सी राइट आंसर एंगे अगला कोश्चन देख लेजे चंगेज खान ने किसके सासनकाल में भारत की सीमाओं पर आकर्मन किया था राइट आंसर ओफिसर में दिजेंगे इल्ट तुत्मिश के सासनकार में भारत की सिमाओं पर चंगेज खाने आकर्मन किया था तो ओफिसर नमर डी राइट आंसर हैंगे इसे के दवरा कुतुब मिनार निर्मान कारी को पूरा किया गया था और यह कौन थे कि तुबूधिन एवक के दमात थे अगला कोईशन देख लिजी अगला कोईशन है कि दिल्ली संतलत का अंतिम बंस था तो राइट आंसर ओफिसन में लोधी बंस दिल्ली संतलत का अंतिम बंस था और 1526 में पानिपत का पर्थम यूद हुआ था और इस यूद में क्या हुआ लोधी बंस का ह खिल्जी बंस था, तुगलक बंस था, सैयद बंस था और लोधी बंस था, लोधी बंस अंतिम था, अगला कोईशन देखे, कोईशन में 63 कर लेते हैं, अकवर्ण द्वारा शुरू किया गया नया धर्म दिन ए इलही का मूल उद्देश किया था, तो इसका मुक उद्देश थ यह भारती राष्टे कॉंग्रेस के पर्थम मुस्लिम अध्यक्ष थे और जो कि भारती राष्टे कॉंग्रेस का तीसरा अधिवेशन जो हुआ था कब 1887 में उसी समय बना था ध्यान रखेगा आप सभी पर्थम अध्यक्ष कौन थे श्री व्यूमेस चंदर बनर जी थे जो की 1885 में बना था और 1885 में भारती राष्टे कॉंग्रेस के अस्थापना भी वी थी एओ हिूम की द्वरा किया गया था अगला कोई से ने साबर मती आश्रम की अस्थापना गांधी जिद्वरा कब किया गया तो साबर मती आश्रम की अस्थापना जोएफेंड ये गांधी जिद्वरा उनएश्व 17 में किया गया था और याद रखेगा उनएश्व 17 में ही चंपारन सत्यगर हुआ था अगला है कि निमने में से किस घटना क पहले शोविनिय आवग्या आउंदोलन हुआ था तो किस घटना से पहले जो एकी शोविनिय आवग्या आउंदोलन का सुरुवाद हुआ था यह हुआ था गांधी इर्विन समझाता के पाले ध्यान रखेगा गांधी इर्विन समझाता कब हुआ था पांच मार्च 1931 को तो कोशिशन क्या का आ गया कि किस घाटना के पहले सोविनिय अब या अंदरन शुरूवा था तो गांधी इर्विन समझोता कि पहले हुआ था ध्यान रखे गाप सभी उन्हें सुतीस में ही शुरूवा था साइमन कमिस्टन कब आया था तो ये उन्हें सो अठाइस में आया था और चुराचुरिकांड कब हुआ था पांच फरबरी 1922 के घान रखे गाप सभी और इसी में अंदरन को वापस लिया गया था पुना पैकेट कब हुआ था पुना पैकेट पर समझोता जो हुआ था ये 1932 में हुआ था कब 1932 में वआ था तो कोशिशन के हिसाब से अंदे एर्विन समझाउता ही था और सायमान कमिशन और चौरा चौरी कांड बहुत आगे हो जाता है अगला कोशन है कि रविनाट टैगर की गितांजली निम्न में से किसका संग्र है गितांजली के लिए रविनाट टैगर को 1913 में नोबेल पुरुसकार दिया गया था ध्यान रखेगा आप सभी कब 1913 में दिया गया था गितांजली के लिए और इसमें जो एकी भासा लिखी गई थी वो मुक्रूप से बांगला भासा थी और ये कविताओं का संग्र है याद सब्सक्रां के लिए इंड्योंनेसियाया था कुछ मुक्र dependent निरवाचन आयूक्त किसे बनाया गया वाहा है 네 यह भासां में प्रक्राइल को मार कर आक्छा स्ब्सक्राद में वारत को बनाया है मुक्राद कृषokee कर दो ऐका कृषए है अग्या है तो यह जो किया ग्या है कोलकाता सहर में किया ग्या है ध्यान रखेगा आप सभी अगला है कि अगला है टाटा आइफेल 2022 का किताब कि स्टीम ने जीता है तो आप से को पता हूंगे गुजरात टाइटन्स ने जीता है भी रइट आशरेंगे अगला है एलिजाबेथ बॉर्ण हाली में किस देश की परधान मंत्री बनी है रइट आँशर ऑफ्सेन में जैंगे फ्रांस की परधान मंत्री बनी है ध्यान रखेगा आप सभी अगला को इसने अंतराश्टे बुकर से तू किसी चुना गया है तो ए राइट आंसर एंगे गीता अंजली स्री को चुना गया है अंतराश्टे बुकर फुरुषकार 2022 से तू ऑफ्शन में ए राइट आंसर एंगे अगला कोशन देख लेजिए कोविट 19 महामारी के समय नेम्न में से किस एक्ट के ताहद भारत सरक पन के ताहद किया था ध्यान रखेगा आप सभी अगला को शने बीस वी पर्तिवी दिवस 2022 का थिम क्या है कि तो राइट आंशर ऑफिसल में एव जाएगे इनवेश्ट इन आवर फ्लेनेट ध्यान रखे आप सभी एपसल में राइट आंसर यहीं स्वाप्त करते हैं आज क एक बार share इसे जरूर कर दिजेगा इतना सा काम आप जरूर किजेगा फ्रेंड तो मिलते हैं जहिंद बंदे मात्रा अपना ध्यार डखेगा आप से भी पढ़ाई करते रहीगा जहिंद